Hello friends, welcome to my channel novel explain. तो इस वीडियो में मैं कॉन्टिन्यूस love manga का जो नेक्स्ट पार्ट है उसे explain करने जा रही हूँ। जैसे कि हमने लास्ट चैप्टर में देखा था, जो हमारा लूतो है वो चैंगजिन को मारने लगता है क्योंकि उसे उसके साथ गलतफहमी हो गई थी कि वो चैंगली का लवर है। तभी जो चैंगली है वो उसे कंट्रोल करता है और उससे बोलता है कि लूतो रुक जाओ, तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है। तभी जो चैंगजिन है वो तो वहाँ से चला जाता है और जो चैंगली है ना वो अभी देखते हैं हम, वो लूतो को समझाता है कि लूतो मेरी बात सुनो, तुम्हें ऐसे एंग्री होने की ज़रूरत नहीं है। एक्चुअली में वो मेरा, वो कहने ही वाला था कि वो मेरा भाई है। तभी लूतो उससे बोलता है कि तुम्हें मुझे explain करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और फिर वो उसे उठाता है और उसे बोलता है कि तुम किसे डेट करते हो, तुम किसे लाइक करते हो, तुम किसे डिसलाइक करते हो, तुम्हें ये सारी चीज़ें मुझे explain करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं तो बस तुम्हारी प्ले थिंग हूँ जिसे तुमने मनी से लिया है। और इसके अलावा मैं इतना ज़्यादा क्वालिफाइड नहीं हूँ कि मैं एम्परर के प्राइवेट मैटर्स में इंटरफेयर करूँ। और फिर वो उससे बोलता है कि ल्यूतो, तभी चैंगली उससे बोलता है कि ल्यूतो ऐसा मत करो। तभी जो आ, मतलब होता है ल्यूतो वो उसे देखने लगता है और उससे बोलता है कि पहले मुझे मेरी जो जॉब है उसे ख़त्म करने दो जो हमने फेरीविल में स्टार्ट किया था और हमने कंप्लीट नहीं किया था। इसके अलावा मैंने अभी अभी तुम्हारी जो गुड थिंग थी उस लड़के के साथ वो भी मैसअप कर दी है। तभी चैंगली उसे बोलता है कि लूतो तुम क्या बात कर रहे हो। तभी वो उसके नज़दीक जाने लगता है तो चैंगली उसे थप्पड़ मार देता है और उससे बोलता है कि मैंने तुम्हें कहा ना कि तुम रुक जाओ। तभी लूतो उसे देखता है कि क्या तुम्हें अब ये पसंद नहीं आया। तभी चैंगली उसे बोलता है कि मैं नहीं चाहता कि तुम खुद को ऐसे डिग्रेड करो। और फिर वो उसे देखने लगता है और वो काफ़ी सैड हो जाता है और रोने जैसा हो जाता है। तभी लूतो वहाँ से चला जाता है और गुस्सा करता है और उससे बोलता है कि अभी मैं जा रहा हूँ और मुझे हाफ डे की लीव दे देना, मैं यहाँ पर अभी और नहीं रह सकता, मैं बाद में आऊँगा। तभी जो चैंगली है वो उसे रोकने की मतलब कोशिश करता है, लेकिन लूतो उसकी बात नहीं सुनता और चैंगली अपने मन में सोचता है कि उसकी जो एक्सप्रेशन है ना वो बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे हमारे डिवोर्स के टाइम पे हुए थे। हमारी रिलेशनशिप इतने टाइम के बाद ऐसे अच्छी हुई थी, अभी वो फिर से वापस वैसी ही हो रही है। मैं क्या करूँ, मैं मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। तभी जो मतलब लू तो है ना वो सोच रहा होता है क्योंकि मैंने उसे उसके जो लवर है उसे ऑफेंड कर दिया, तभी वो इतना गुस्सा हो गया और उसने मुझ पर वॉयलेंस का भी यूज़ किया। अभी मैं क्या करूँ, मैं उसे एंग्री नहीं करना चाहता था, लेकिन मैं उसे ऐसे किसी और की बाहों में भी देखना नहीं चाहता था। और वो वहाँ से जाने लगता है। तभी हम देखते हैं जो चैंगजिन है वो बाहर बैठा होता है एक वहाँ पर चेयर पे, और तभी वो सोच रहा होता है कि शाओ शाओ ऑलरेडी उसके खुद की प्रॉब्लम्स हैं, मैंने उसके लिए और ट्रबल क्रिएट कर दिया, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। तभी वहाँ पर लूतो आता है और उससे बोलता है कि तुम, और फिर वो उससे बोलता है कि क्या हम बात कर सकते हैं। तभी चैंगजिन उसे देखने लगता है और, और हमारा सीन शिफ्ट होता है एक कॉफ़ी शॉप पे। वहाँ पर जो लूतो है और वो दोनों कॉफ़ी पे होते हैं और लूतो उसे बोलता है कि तुम्हें नर्वस होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, हम सिर्फ बातें करने आए हैं। तभी चैंगजिन उससे बोलता है कि मैं बिल्कुल भी नर्वस नहीं हूँ।
तभी लूतो उससे बोलता है कि चैंगजिन चैंगली हमेशा से तुम्हारे साथ अच्छा रहा है और तुम उसे लाइक करते हो या फिर नहीं, तुम्हें एटलीस्ट उसे क्लियर करना चाहिए। तभी चैंगजिन उसकी बात सुन के उसे समझ में नहीं आता और फिर वो उससे बोलता है कि तुम्हें कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है। तो लूतो उससे बोलता है कि मिसअंडरस्टैंडिंग ऐसा कुछ भी नहीं है, मैंने खुद ही से देखा था अपनी आँखों से। और तभी जो मतलब चैंगजिन है वो उससे बोलता है कि मुझे लगता है कि यंजी मतलब जो लूतो है ना वो उससे बोलता है कि मैंने तुम्हें दूसरे लड़के के साथ देखा था। तो उसकी बात सुन के चैंगजिन उससे बोलता है कि यंजी और मेरी कोई और स्टोरी है, तुम्हें इसे इसे यहाँ पर इंक्लूड करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा मैंने उसे ट्रबल क्रिएट नहीं किया था। और फिर वो उसे मतलब explain करने जा ही रहा होता है, तभी लूतो उसे बोलता है कि अगर तुम्हारे लिए जो तुम्हारे अंदर चैंगली के लिए फीलिंग्स हैं तो तुम उसे बता सकते हो, तुम उसे ऐसे यूज़ कैसे कर सकते हो, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। तभी चैंगजिन उससे बोलता है कि नहीं, मेरा ऐसा बिल्कुल भी इरादा नहीं था। तभी लूतो उससे बोलता है कि अगर ऐसा था तो मुझे तुम ये बताओ, चैंगली ने कहा था कि वो तुम्हारी तरफ गिल्टी फील करता है, तो उसने ऐसा क्या करा था। तभी चैंगजिन उससे explain नहीं कर पाता। तभी लूतो गुस्सा और भी हो जाता है और उससे बोलता है कि ना तो तुम एडमिट कर रहे हो ना तुम रिफ्यूज़ कर रहे हो, तुम्हें रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए, तुम सिर्फ ऐसे एंजॉय कर रहे हो अपने टाइम को। तभी चैंगजिन उससे बोलता है कि वेट अ मिनट, और फिर वो उससे बोलता है कि मेरा नाम चैंगजिन है। तभी लूतो उससे बोलता है कि मुझे क्या फ़र्क पड़ता है कि तुम्हारा नाम क्या है। तभी फिर वो रुकता है थोड़ी देर और फिर उससे बोलता है कि क्या चैंगजिन, और फिर वो मतलब सोचता है कि इसका जो सरनेम है और चैंगली का सरनेम दोनों ही सेम है। और फिर जो चैंगजिन है वो उसे समझाता है कि चैंगजिन और मैं, मतलब चैंगली और मैं दोनों ही ब्लड रिलेटेड ब्रदर्स हैं और रियल ब्रदर्स हैं। तभी उसकी बात सुन के जो लूतो है वो कम्प्लीटली रेड हो जाता है और सोचता है कि मैं क्या कर रहा था। और फिर वो उससे बोलता है I am sorry, मैं थोड़ा सा इम्पल्सिव हो गया था। तभी चैंगजिन जाते हुए उसके शोल्डर पर हाथ रखता है और उससे बोलता है कि वैसे तुमने एक चीज़ सही कही, हमें हमारी जो फीलिंग्स हैं उसे अवॉइड नहीं करना चाहिए और डर के नहीं बैठना चाहिए। तभी जो मतलब चैंगजिन है वो जाते वक्त उसे और बोलता है कि अगर हम किसी से प्यार करते हैं या फिर नहीं, ये बात हमें क्लियरली उसे बता देनी चाहिए और ऐसे वहाँ पर उसे उलझन में नहीं रखना चाहिए ताकि हम बाद में रिग्रेट ना करें। तभी ये सीन यहीं पे कट हो जाता है और हम अपार्टमेंट बिल्डिंग का सीन देखते हैं। और जो लूतो है वो अपने मन में सोचता है कि वो ज़रूर एंग्री होगा मुझ पर, मैं क्या करूँ, मैं इतना ज़्यादा एक्सेसिव हो गया था, मैं अभी उसे अपोलोजाइज़ कैसे करूँ, लेकिन मुझे कुछ भी करके उसे कन्विंस करना होगा और मुझे ऐसा कुछ करना ही होगा जैसे वो मुझे माफ़ कर दे। तभी वो अंदर आता है तो चैंगली उसे स्माइल से welcome करता है और उसे देखने लगता है लूतो भी। तभी लूतो उसके पास जाता है। तभी चैंगली उससे बोलता है कि तुम ज़रूर भूखे होगे, मैंने तुम्हारी फेवरेट डिशेस बनाई हैं, इसके अलावा जो रेड वाइन है उसे भी प्रिपेयर किया है, मैं अभी ग्लास लेकर आता हूँ। तभी लूतो उसे रोकता है और उससे बोलता है कि चैंगली एक्चुअली मैं वो सॉरी बोलने ही वाला था कि तभी जो चैंगली है वो भी उससे सॉरी बोल देता है और उससे बोलता है कि लूतो I am sorry, मुझे पता है, मुझे तुम्हारी जो एक्सप्लेनेशन थी उसे लिसन करना चाहिए था, तुम्हें सुनना चाहिए था, लेकिन मैं थोड़ा इम्पल्सिव हो गया था, मैं सॉरी माँगता हूँ तुमसे। तभी लूतो उससे बोलता है कि नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। तभी लूतो के सामने जो चैंगली है वो रोने लग जाता है और उससे बोलता है कि मैं मैं डर गया था कि तुम्हें गुस्सा हो जाओगे और तुम कभी मेरे पास वापस नहीं आओगे और तुम रिफ्यूज़ कर दोगे मुझे देखना भी। तुम्हें पता है तुम्हारे कोल्ड एक्सप्रेशन से मुझे कितना डर लगता है, मुझे इतना डर लगता है कि हमारी जो रिलेशनशिप है वो फिर से ख़राब जाएगी। तभी लूतो इसे देखता है और उसे किस करता है और इसी के साथ ये चैप्टर यहीं पर फिनिश हो जाता है। नेक्स्ट चैप्टर की शुरुआत में हम देखते हैं लूतो चंगली को किस करता है और उसे बोलता है कि ये सारी गलती मेरी थी, मुझे तुम्हें माफ़ी मांगनी चाहिए और तुम्हारा जो भाई था वो चंग जिन, उसने मुझे हर एक बात explain कर दी है, मैंने तुम्हें मिसअंडरस्टूड किया, I am sorry. तभी जो चैंगली है ना वो उसे पकड़ता है उसकी कमर को और उससे बोलता है कि क्या मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मेरे भाई ने क्या किया है, मैं बस ये जानना चाहता हूँ कि क्या तुम इसलिए एंग्री थे क्योंकि तुम्हें मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी, क्या तुमने इसीलिए मुझे ऐसे किस किया था अपने ही मतलब अपनी ही बातों में आके। तभी ये लूतो उससे बोलता है कि नहीं, ऐसा नहीं था, और वैसे भी यही चीज़ तुम पहले चाहते थे इसलिए मैं तुम्हारे इतना क्लोज़ गया। तभी चैंगली उससे बोलता है कि नहीं, तुम्हारे जो एक्सप्रेशन है वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है पहले से ज़्यादा, ऐसा लगता है जैसे तुम्हें अच्छा लग रहा है मेरे साथ रहना। तभी लूतो उसकी बात सुनकर उससे बोलता है कि ये तुम्हारा फॉल्ट है और आज मैं थोड़ा सा गिल्टी था इसलिए मैंने तुम्हें खुद से पहले किस किया था। तभी चैंगली उससे बोलता है कि इसके अलावा तुम एंग्री क्यों थे और तुमने ऐसे मिसअंडरस्टैंडिंग क्यों मतलब तुम्हें हुई मेरे और मेरे भाई को लेके, क्या तुम जेलिस हो गए थे। तभी वो उसे मतलब उसकी जो टाई है उसे हाथ बाँध देता है और फिर लूतो उससे बोलता है कि तुम मेरे साथ ऐसे मैस्करेड करना बंद करो और चलो हम जाके खाना खाते हैं वरना खाना ठंडा हो जाएगा। तभी चैंगली उससे बोलता है कि अगर तुमने अच्छे से explain नहीं किया ना तो फिर मैं तुम्हें यहाँ से नहीं जाने दूँगा। और फिर वो उससे बोलता है कि क्या तुम मुझे पसंद करते हो, तो लू तो कुछ भी नहीं कह पाता। तभी चैंगली उसे करीब जाने लगता है और उसे किस करता है और उससे बोलता है कि तुम्हें मुझे ऑनेस्टली आंसर देना होगा वरना मैं तुम्हें जाने नहीं दूँगा। तभी लूतो उसे देखने लगता है। तभी ये चैंगली फिर से उसे बोलता है कि तुम्हारा आंसर क्या है, क्या तुम मुझे पसंद करते हो या फिर नहीं। तभी लूतो उसे बोलता है कि चैंगली मुझे जाने दो, ये अच्छा नहीं है। तभी चैंगली उसे बोलता है कि जब तुम मुझे नहीं बताते तब तक मैं तुम्हें यहाँ से नहीं जाने दूँगा। तभी जो मतलब है वो लूतो उसे कुछ बोलने लगता है तो चैंगली उसे बोलता है कि मैंने क्लियरली नहीं सुना, तुम दोबारा से कहो। तभी लूतो उससे बोलता है कि तुम ऐसे नॉटी हो रहे हो, अगर तुम्हें ऐसा चीज़ करने की सोची है तो तुम्हें अपनी जो कॉन्सिक्वेंस हैं उन्हें भी मतलब प्रिपेयर होना चाहिए उनके लिए भी, वरना अभी आज मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। और फिर वो अपनी टाई को वहाँ पर ब्रोक कर देता है और उससे बोलता है कि अभी बहुत ही ज़्यादा लेट हो गया है, तुम मुझे अब नहीं रोक पाओगे। और फिर वो अपने मन में सोचता है कि हाँ मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। और वो वहाँ पर एक दूसरे के साथ अच्छे से टाइम स्पेंड करने लगते हैं। और लूतो सोचता है कि आज रात के बाद मैं तुम्हें अच्छे से बता दूँगा कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। तभी हम नेक्स्ट डे का सीन देखते हैं। वहाँ पर जो चैंगले वो काफ़ी थक जाता है और उससे बोलता है कि लूतो ये ऑलरेडी मॉर्निंग हो गई है, मुझे थोड़ा देर सोने दो। तो लूतो उससे बोलता है कि तुमने पहले भी यही चीज़ें कही थी। तो चैंगले उससे बोलता है कि तुम अभी चुप कर जाओ। तभी लूतो उससे बोलता है कि पहले मेरे एक क्वेश्चन का आंसर करो, फिर मैं तुम्हें सोने दूँगा। और तभी चैंगली उससे पूछता है कि क्या? तभी चैंगली की बात सुन के लूतो उससे बोलता है कि तुमने तुम्हें याद है तुमने पहले अपने एक ओल्ड फ्रेंड का ज़िक्र किया था, जिसे तुम बहुत ही अच्छे लगते थे, जिसे तुम माफ़ी मांगना चाहते थे, वो असल में है कौन? तभी चैंगली उससे बोलता है कि तुम ये सडनली उस चीज़ के बारे में क्यों पूछ रहे हो? तभी फिर वो सोचता है कि रुको, क्या ऐसा हो सकता है कि ये जेलिस है? और फिर वो उससे बोलता है कि जो ओल्ड फ्रेंड है वो बस एक ओल्ड फ्रेंड है, तुम्हें उसकी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तभी लूतो उससे बोलता है कि तुम मुझे फिर से नहीं बता रहे हो। तभी चैंगली उससे बोलता है कि तुम उसे जानते नहीं हो, अगर मैं तुम्हें बता भी दूँगा तो ये मीनिंगलेस होगा। और वो सोच रहा है कि लूतो अभी जेलिस है, वो कितना क्यूट लग रहा है। तभी लूतो उसे बोलता है ठीक है ठीक है फिर अगर तुम मुझे नहीं बताओगे तो फिर मुझे ब्लेम मत करना। तभी वो उसे मतलब फिर से उसे किस करने लगता है, उसके साथ थोड़ा रोमांटिक टाइम स्पेंड करने लगता है। तो चंगली उसे मना भी करता है लेकिन वो नहीं रुकता। और फिर वो उसे फिर से बोलता है कि क्या तुम अभी भी नहीं मुझे बोलना चाहते हो? तभी चैंगली उससे बोलता है कि तुम मुझे ऐसे इंटिमिडेट कैसे कर सकते हो? तभी लूतो उससे बोलता है कि अगर ये वर्क कर रहा है तो फिर ये ठीक है, क्या मैं कंटिन्यू करूँ? और तभी चैंगली उससे बोलता है कि मुझे टीज़ करना बंद करो। तभी फिर भी जो मतलब लूथा है वो उसे क्वेश्चन पूछता है कि इसके अलावा तुम मुझे ये बताओ कि तुम्हारे दिल में जो पर्सन है वो कौन है? तभी चैंगली उसे बोलता है कि फूल, जो पर्सन मेरे दिल में है वो हमेशा से ही तुम हो। और फिर वो उसे देखने लगता है। तभी लूतो भी उसे बोलता है कि चैंगली मैं भी तुम्हें बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ और मैं तुमसे प्यार करता हूँ। इसी के साथ वो दोनों अपना लव कन्फेस करते हैं और इसी के साथ ये वाला जो चैप्टर है वो हमारा फिनिश हो जाता है। तो आई होप आपको ये चैप्टर पसंद आया होगा। बाय।